नवस्कार मैं हूँ अमित सिह और आप देख रहे हैं न्यूजनिप का वीडियो ब्लॉग राहूल गांधी ने सुप्रिम पोर्ट के हवाले से चौकिदार चोर है कहने पर आज खेद जताया दरसल राहूल गांधी ने कहा क्या ये आपको बताते हैं कांग्रेस अधक्ष राहूल गांधी ने सुमवार को यानि आज राफेल विवान सौदे मामले में सुप्रिम कोर्ट का हवाला देकर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी पर टिपनी करने के लिए खेद जताया सिप्रिम कोर्ट का कहना था कि कांग्रेस अधक्ष अपने टिपनी में उसका गलत हवाला दे रहे हैं दरसल सुप्रीम कोर्ट ने 15 अप्रैल को साब साब कहा था कि राफेल मामले की सुनवाई के दौरान कभी भी सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा था कि चौकिदार नरेंद्र मोदी चोर हैं जैसा कि राहूल गांधी अपने बयान में जिक्र कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट का उन्होंने कुछ दूसरे डॉक्यमेंट्स का हवाला देते हुए कहा कि इस मामले में दुबारा सुनवाई होनी चाहिए। इस मामले में दुबार सुनवाई होनी चाहिए। जो कहा वो आपको बताते हैं रहूल गांदी ने अपने हलफ नामे में लिखा कि मेरा बयान स्यासी प्रचार की गर्मा-गर्मी में दिया गया था इसे मेरे विरोधियों ने खलत धंक से पेश करके जान बूच कर ऐसा जताया कि मैंने ये कहा हो कि अदालत ने कहा है कि चौकिदार चोर है ऐसी सोच तो मेरी दूर-दूर तक नहीं थी ये भी साफ है कि कोई भी आदालत ऐसा कुछ कभी नहीं कहगी इसलिए इस दुर्भा के पूर्ण संदर्ब जिसके लिए मैं खेद ब्यक्त करता हूँ कोई ये न समझा जाए कि आदालत को दिया हुआ कोई निशकर्श या टिपणी है दसर राहूल गांधी ने अपने हलف नामे में सीधे तौर पर माफि मांगी अपने बयान के लिए जिसमें उन्होंने सुप्रिम कोर्ट का हावाला दिया था हला कि उन्होंने ये कहना बंद नहीं किया कि चोकिदार चोर है अपने हलف नामे के तुरंत बाद उन्होंने एक tweet किया, जिस tweet में उन्होंने ये कहा, आपको वो tweet दिखाते हैं, जिसमें राहूल गांधी ने कहा है, कि 23 में को जनता की अदालत में ये फैसला होकर रहेगा, कि कमल चाप चौकिदार ही चोर है, ना होकर रहेगा, यानि आप समझे इस बात को, राहूल गांधी ने चौकिदार चोर है कहना नहीं छोड़ा, उन्होंने अपने सिर्फ उस बयान पर माफी मांगी, जिसमें उन्होंने सुप्रिम कोर्ट का हवाला दिया था, कि सुप्रिम कोर्ट ने ये कहा है, कि चौकिदार चोर है, इसके बाद दरसल हुआ क्या, आईए आपको बताते ह हैं, इसके बाद BJP ने ट्वीट किया कि नेशन नोस चौकिदार प्योर है, इसके बाद BJP की तरफ से बयान पाजी शुरू हो गई, सबसे पहला जो बयान सामने आया, उसमें डिफेंस मिनिस्टर निर्मला सीता रमन ने प्रेस कॉन्फरेंस किया, और उसमें उन्होंने इसके बाद स्मृति इरानी का भी ट्वीट आया, आपको दिखाते हैं कि स्मृति इरानी ने दरसल क्या ट्वीट किया है, दरसल स्मृति इरानी ने एक न्यू चैनल के ट्वीट का हवाला देते हुए लिखा कि जूट के बवाल पर हुआ सत्य का प्रहार, इसके बाद एक क कई बीजेपी नेताओं ने राहूल गांधी को घेरना शुरू कर दिया और कॉंग्रेस को घेरना शुरू कर दिया दरसल राहूल गांधी के ये मानने के बाद सुप्रिम कोर्ट में कि उन्होंने गलत बयान दिया था इसका क्या असर हो सकता है दरसल आप समझे इस हलफ नामे के दो पहलु को, राहुल गांधी ने Supreme Court का जो उन्होंने हवाला दिया था कि चौकीदार चOR है, ये Supreme Court ने का सिर्प उस पर उन्होंने माफी माँगिए, उन्होंने राहुल गांधी ने या Congress ने कहीं भी इस बात से इंकार नहीं किया, या कहीं भी इस बात पर वो defensive जनता के बीच जाएगी और ये कहेगी कि राहुल गांदी खुद ही अपने ही बयान से पलट रहे हैं इसका साफ मतलब है कि वो जूट बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी ने राफेल मामले में कहीं कोई गड़बड़ी की है देश दुनिया और आपने आस पास की तमाम खबरे फटाफट अंदाज में पढ़ने और सुनने के लिए नियूजरिब आप ज़रूर डाउनलोड करें नियूजरिब के इस वीडियो ब्लाग में आज इतना ही